रादे रादे, सनातन धर्मको बारेमा चर्चा गरने क्रम्मा अहिले सम्मा आमीले यही बुजें कि आमी सबै आनन्द चाहांचों, सुखा चाहांचों र त्यो आनन्द को तीन ओटा प्रमुख लक्षण बताईयों, आनन्द अनन्त मात्रा को उन्छा, प्रतिक्षण बर्दै जान्छा र सधै रही रहांचा, एस्तु लक्षण ले युक्त आनन्द बेदले बतायो भागवान नहीं हुनोंचा अर्थात, चाहे आमी आनन्द बनों, चाहे भगवान बनों, यवटे कुरा हों हरेक बेक्ती, हरेक जीब भागवान को अंश भय को कारण ले गरदा, आनन्द को अंश भय को कारण ले गरदा, आनन्द नई चाहांचन, स्वाभाविक रूपमा चाहांचन, कसेले सिकावनू पर्दैन, र सधै चाहांचन, नित्य चाहांचन, तेसेले यही जीब मात्र को स भगवान नई आनंद भय को कारण ले गर्दा भगवान लाई पाय रने आमी सुखी उन सक्षओं संसार बाट कदापी सुख मिल्दैन संसार मा जतिपनी सुख अहिले सम्म अनुभव गर्यों सेमित मात्रा को घर्दै जाने समाप्त होने एस्तो सोभावले युक्ता आनंद को अनुभव गर्यों रत्यो दिभ्य शास्वत अनंत आनंद प्राप्त गर्ण को निमती भगवान लाई प्राप्त गर्णु छा भगवान लाई कसरी प्राप्त गर्ण सकीन छा जाने र प्राप्त गर्ण सकीन छा केवल जाने पुक्ष अरु केही पनी गर्णु परदै न भ भगवान लाई जानन को निम्ती हामी ले प्रयत्न गर्यों। सबय बंदा पहले यही बुजयों कि केवल मानव शरीर माने हामी भगवान लाई जानन सक्छों। अरु कुने पनी शरीर मा चाहे स्वर्ग का तेवी देवता को शरीर नही किनना होस। तेसमा पनी भगवान लाई जानन सक्छी दैना। तेसे ले यो मानव देह अत्यंत दुरलव छा। यती दुरलव छा कि स्वर्ग का देवी देवता पनी भगवान संग प्रार्थना गर्दचन। कि हे प्रभु मलाई मानव देह दिनुस तैपनी प्राप्त गर्न सक्देन। येस्तो अनमोल देव दुरलव मानव शरीर पाए र येसको उपयोग भगवानलाई जान्नको निम्ती नही गर्नू पर छा येदी भगवानलाई जान्नको निम्ती येसको सदुपयोग न गरी कन केवल संसारलाई पाउनको निम्ती या संसारी भोग बिलास माने येसलाई उपयोग गर्यों बने यो हमरो लागी सबयवंदा आठफुलो दुरभाग्य को कुराव जस्तै द्रिष्टानत मेले योटा दियेको थें येसागी कि योटा बेकतीले पारस मडी पाये रपने तेसको उपयोग चट्नी पिष्णको लागी गर्यों तेसे गरी यो आम्रो मानब्देह पारस मड़ी समान छा रए येसको सही उपयोग बनेको भगवानलाई जाननू रभगवानलाई प्राप्तगर्न को निम्तियो किनेकी भगवानलाई प्राप्तगरेरने हामी सुखी होना सक्छों यो मानब्देह एती दुरलव विशेयो यो मानब्देह को बारे मां ज्यान प्राप्तगर्नू एसको महत्व भुजनू यो एती जरूरी कुरा हो कि एसलाई नबुजीकन आमी भक्ति छेत्रमा भागवत छेत्रमा अगाडी नहीं बढ़ना सकते नू तेसेले मानब्देह दु बेला हामी मर्चों कसैलाई पनी था चैना यो मानव देह छ्यडभंगूर बताईयो एक पलको पनी भरोसा चैना तेसेले तुरुन्तै लागी आलनू पर चा लक्ष प्राप्तिको निम्ती जुटी आलनू पर चा केवल भोग बिलासकै निम्ती बर्तमान लाई बरवाद गरेर भागवत उन्नती को लागी भागवत छेत्रमा प्रयत्नगर्ण को निम्ती भाविष्यको निम्ती साचनू चाईना एक जाना दार्शनिक भयकासन बर्ट्रेन रसेल उनले आखनू पुस्तक प्रिंसिपल्स अफ सोसियल रिकंस्ट्रक्शन मा बने Life devoted only to life is animal without any real human value. If life is to be fully human, it must serve some end which is impersonal and above mankind such as God or truth or beauty. यदी जीवनलाई वास्तव मा सदुपयो गर्नू छा वने एसको प्रयोजन वास्तव मा भगवान को सेवा उनू पर छा। यवटा ब्यक्तीले गहन चिन्तन गरेर पनी यही निस्कर समापूक्षा कि बाचन कई निम्ती बाचने ओईन, बाचन को निम्ती तपसु अरुपनी बाची रहे का छन। हामी ता मनुष्याओं बिवेक छा आमीमा ज्ञाण सक्ती छा, कर्मगर्न सकने सोतंत्रता छा, हामीले चायों बने नरक जान सक्छों या भगवानलाई प्राप्त गर्न सक्छों, भगवानलाई दास बनाउन सक्छों सधै को लागी यहती महत्तोपुण मानव देह होयो। ठीक, आब आमी भगवान लाई जान्न को निंती प्रयत्न गरूं। तारा भगवान लाई जान्नू बंदा पहीले भगवान को अस्तित्व सिद्ध उन परे। ृकिना कि मानिलिनूस कुनई वस्तुको अस्तित्व नहीं छयाई नु, अनि तेसको बारेमा चर्चा गरू, तेसलाही जान्न प्रयत्न गरू योत्फेरी मुर्खता उन जान छौ। तेसे इले कुनेईपनी वस्तुको बारेमा जान्नु बंदा पईले त्यो वस्तु छा बन्नी सिद्धत उनु परे तेसे इले भगवान को अस्तित्तो को सबे बंदा पईले सिद्ध गरिने छा रस्तनातन धार्ममा मैंले इस अगीपनी बताई सके कुछु कि कुनेईपनी वस्तुको ज्यान प्राप्त गर्नको निम्ती या कुनेई वस्तुको अस्तित्तो सिद्ध गर्नको निम्ती आमी तीनोटा प्रमाड दिने गर्छों पहिलो प्रत्यक्ष प्रमाड, दोसरो अनुमान प्रमाड अनी तेसरो शब्द प्रमाड प्रत्यक्ष प्रमाड भन्नाले इंद्रिय रा इंद्रियको विशयको संपर्क बाट जुन ज्यान उत्पन्न उन्छा तेस बाट जे प्रमाड उत्पन्न उन्छा तेसलाई वनींछ प्रत्यक्षय प्रमाड जस्तै आखाले देखेर कुने वस्तुको अस्तित्तो सिद्धा उन्छा यदि तेशलाई देखना सकियू बने अब में प्रत्यक्षय प्रमाड अंतर्गत भागवान को इस्वरको अस्तित्तो को बारेमा चरचा अगरूँ एनुस भागवान लाई हम्रो अवस्थामा प्रत्यक्षय रूपमा देखन अथवा अनुभव गरन सकी दैना फेरी द्यान दिनुस मा फेरी बताऊँचु हम्रो अवस्थामा बर्तमान हम्रो जुन साधना को इस्थिती छा चेतनाको इस्थिती छा यो बर्तमान हम्रो इस्थिती मा आमी भागवानलाई प्रत्यक्षय देखना सुन्ना अनुभव गरना जानना सक्दैनु हीना एसको पनी कारण बुद्णुस सास्त्रमा एसको कारण बताईये को छा जस्तै पहिलो कारण भागवान इंद्रिय मन बुध्दी बन्दा परउनुँछ इंद्रिय अभ्या परायर्थ अर्थेव्यस्च परम्मन मनसस्तु परा भुद्धिर बुद्धे-रात्म महान पर महता परमब्यक्त मब्यक्तात पुरुसा पर पुरुसान परमकिन्चित साकास्थास परागती कठो पनिशद एक तिन दस एक तिन एगार बेद वन्द छा कि इंद्रिय वन्नाले आखा नाग इत्यादी इंद्रिय वन्दा पर इंद्रिय का विशे अरुछन रत यो विषे बंदा पर मन छ, मन बंदा पर बुद्धी छ, बुद्धी बंदा पर आत्मा छ, आत्मा बंदा पनी पर मया छ, र म separately पर्आब भागवान उनों, आमी ले कुनेपनी वस्तुलाई जान्नू परेवने के द्वारा जान्छां। इंद्रिय, मन, बुद्धी यही तीनोटाता साधन अरुछन आमी संगा। है नरा। कुनेपनी वस्तुको ज्ञान प्राप्तगर्णको निम्ती सवेबंदा पहिले आखाले हेरे। आखाले एरे पछी तेसले यहटा ज्यान संदेश पठायो मनले संकल्प विकल्प गर्छा। बुद्धी ले डिसिजान दिन छा यो रस्ची ने। एस प्रकारले इंद्रिय मन रबुद्धी द्वारा आमी कुनेपनी विशेको ज्यान या कुनेपनी विशेको अनुभव गर्द छो। अब जुन बिशय इंद्रिय मन बुद्धी बंदा पर चा तेसलाई आमी इंद्रिय मन बुद्धी द्वारा ग्रहण गर्न सकते नू भागवान तब थेरेई परको कुरा भागवान बंदा पहिले माया त्यो बंदा पनी पहिले आत्मा कई बारेमा आमी इंद्रिय मन बुद्धि द्वारा जानना अनुभव गर्न सक्देनो भागवान को बारेमा तब सम्भव नहीं छैना ते साहिले ने वेद बंदा छा अद्रिष्टम आ ब्यवहार्यम आ ग्रायम आलक्षणम आ चिंट्यम मान्डुक्यो पनिषतको सातों मंत्र भागवानलाई कसीले देखन सक्देशना बेवहार मा लियाऊना सक्दैना इंद्रिय मन बुद्धि द्वारा गहन गरना सक्दैना अरको पनी कारण वेद मा बताएको छा कि आमी भागवान लाई कीना प्रत्यक्षे देखना अनुभाव गरना सक्दैना यह विशेपनी जानना जारूरी छा किने कि या आरू कसे संग चर्चागरने क्रम्मा यह कसे ले यतिकी आयर बंदिन छा कि भागवान ता भायको भाई देखिनू पर ने बाग्वान चन, खवटान चन, खवग घज़ भाग्वान.. कई भागवान चन.. न Twitch मल सथे ई भगवान चन, मSN chन..? आमिट देख दैन। अस्थित्तु देखी नुप आग भागवान भाय को ? संसार में एक युटा उधारन द्वारा भुज़ो.. आखा माईक इंद्रियो र द्रिष्य माईक विषयो आमी माईक इंद्रिय आखा द्वारा माईक विषय द्रिष्यलाई देखना सक्छों ने ठीक, सक्सों, अब अरको विशयलिनुस ध्वनी, माईक इंद्रिय द्वारा, माईक आखा द्वारा, माईक विशय, माईक ध्वनी लाई, देखना या ग्रहांड गर्न सकींचा, सकी देखना अर्थात, याउटाय चेत्रों याउटाय छेत्र, माईक छेत्रों माईक इंद्रिय द्वारा, माईक विशय ग्रहांड गर्न सकी देखना बने भगवान त छेत्र ने अरको छेत्र हो दिभ्य छेत्र तेसले मागिक इंद्रिय द्वारा दिभ्य विशय को ग्रहण गर्न सकी दैना बेद वन्द छा दिभ्यो यमुर्ताह पुरुखाह मुंडको पनिशत 2-1-2 अर्थात भगवान दिभ्य उनुँँँछा गीता मा पनि भगवान ले वन्द वायको छा जन्म कर्म चमे दिभ्यम गीता चार नौ अर्थात भगवान को जन्म र भगवान को कर्म दिभ्य उन्छन। तेसले भगवान दिभ्य वायको उनाले आमी माईक इंद्रिय द्वारा भगवान लाई देखन या भगवान को विशय ग्रहन गरन सक्दैनों भागवान इंदिरियम मन बुद्धी वन्दा सर्वत्था परवयकोले भागवान लाय आमी देखना या अनुभाव गरन सक्दैनों एसको मतलब के भागवान लाय कसाई ले पनी देखना सक्दैना कहीले पनी देखना सक्दैना अधब आमीले पनी कहील ते पनी देखन या अनुबब गरन सक्दैनों, तेसो वई नुदु इतिहास्त मा, अनन्त जीवरु ले भगवान लाई देखे, भगवान संग साक्ष्यात्कार गरे, दर्सन गरे, अनन्त महापुरुस भये, आमी गनेरपनी भ्याउन सक्दैनों, ती सबैले भगवान लाई देखे, प्रमाडे नुष गीता माने, अर्जुनले भगवान स्रिक्रिष्ण संगा, वहाको दिभ्य सोरूप को दर्सन गरने इच्छा वेक्त गरे, दर्स्टु मिच्छा मिते रूप मैश्वरम पुर्शोत्तम, हे प्रभु, मलाई अजुरको दिभ्य सोरूप को दर्सन इच्छा वे, जिता एक आरतिन, भगवान ले यो बन्नुबाई ने के बगबग गर चास, मा आले ठीक छा, मा देखाउँ छू बन्नुबाई, यदी देखने न सकीने बाएको बाए, अर्जुनले गाली गरनुन दियो, कसे ले पनी भगवान ले देखना सक्देना तहिंले भगवान ले गाली गरनुबाई न, बरू उल्टो बन्नुबाई पश्यमे पार्थ अर्जुन, मेरो दिभ्य सोरूप को दर्सन गर, किता एगार पाथ, पश्यमे पार्थ रूपाणी सता सोथा सहस्त्रस, यती भणेर, हेरनु भणेर, वाले के गरनुबाई दर्सया मास पार्थाय पारमम रूपमैश्वरम गीता एगार न, दर्सया मास बन्नाले देखाउँनुबाई अब यो तिन्टा को बीच मा यहुटा त्या गटना गटेको छा, के गटना गटेको छा, भगवान ले पहले अर्जुन ले सम्झाउनु बागो छा, कि दिभ्य सरू देखन सक्दैनस, तेसेले मत अलाई दिभ्य द्रिष्टी दिन्छु, दिभ्यम ददा मिते चक्छु, गीता एगार आठ पहिले भगवान लेके गार नुबायो, दिभ्य द्रिष्टी दिनुबायो, न तुमाम सक्क्य से द्रष्टुम अनेनाइब सचक्षु पहिले तेरा इ माईक इंद्रिय द्वारा, माईक आखा द्वारा मेरो दिभ्य सोरूक को दर्षन गर्न सक्दैनस, यहां बुर्पनी भगवान ले यही बताऊनुबायो, कि माईक इंद्रिय मन बुद्धी द्वारा आमी भगवानलाई देखना सुनना ग्रहन गर्न सक्दै तेसेले भागवानलाई एदी देखनू छा बने भागवान वाला आखा चाहिन छा दिभ्य द्रिष्टी भागवानलाई सुन्नू छा बने भागवान वाला कान चाहिन छा भागवानलाई जाननू छा बने भागवान वाला बुद्धी चाहिन छा यो भागवान वाला आखा भगवान वाला कान, भगवान वाला मन, बुद्धी, भाय पछी, हामी पनी भगवान लाई सर्वत्र देखन सक्छों, सदै वहां को मुरली को आवाज सुन्न सक्छों, एक जाना गोपी बन्द छिन बाटन में, घाटन में, बीथिन में, बागन में, बेलिन में, बाटिका में, खूलन में, बन में, दरन में, दिवारन में, देहरी दरी चन में, इरन में, हारन में, भूशन में, मन में, याही ब्रज मंडल के, रेणू में, कण में, जाहा जाहा देखाऊ ताहा श्याम ही दिखाई देत मेरो श्याम छाइ रहयो नैनन में मन में अर्थात गोपी बंद छिन की मैंले जहां हेर चु चाहे बाट ओस, चाहे भगजकृ चाहे ब्रिख्ष्य ओस, चाहे डोका ओस, चाहे परखाल ओस सारवात्र मा केवल स्री कृष्ण लाई देखताचू तेसे ही गरी अर्की गोपी बन्द चिन जित देखूं तित शाम मैं है शाम मैं है जित देखूं तित अर्थाथ मत जहां एर्चूं तिहां शाम सुन्दर लाई देखूं शाम कुंज बन यमुना शामा शाम गगन घन घटा चाई है जित देखूं तित शाम मैं है जहां उनी एर्चिन तिहां शाम सुन्दर लाई देखूं कहीं भागवान लाई पनी सर्वत्र कसाईले देखूं उनले पनी यो कुरा सुनिन कि भेग्तियारू मलाई पागल बन देखूं तारा मत वास्त में शाम सुन्दर लाई सर्वत्र देखूं उनले सोचिन कि म पागल हूं अथवा ती पागल हूं कि ने कि उन्यारू देख देने ना आश्चारे को कुरा मैं बोरी की लोगन ही की शाम उतरिया बदल गई है शाम मैं है जेत देखूं तित शाम मैं है शाम मैं है इस प्रकार जब भगवान वाला आखा मिल दचा इंद्रिया मन बुद्धी मिल दचा तब आमी पनी भगवान लए प्रत्यक्षय देखना अनुभव गर्न सक्छों अनि बल्ल आमी प्रत्यक्षय रूपमा प्रमाडित गर्न सक्छों कि भगवान होनून छा बनेर अन्य था त्योवंदा पहीले हामी माईक इंद्रियमन बुद्धी द्वारा भागवान को प्रत्यक्ष गर्न सक्दैनों अव एस प्रकार प्रत्यक्ष अनुभव द्वारा आमी हम्रो अवस्थामा भागवान को अस्तित्तो लाई सिद्ध गर्न सक्दैनों तेसेले अव आमी केको सारा लिण छों अनुमान प्रमाड को अनुमान प्रमाड द्वारा आमी भगवान को अस्तित्तु सिद्ध गर्दै भगवान लाई जानने प्रहत्न गर्ने छों रजाननु नहीं छा भगवान लाई, नजानीकना काम बंदैना आनंदने मिल्दैना अमियो 84 लाखियो निमा घुमेकु घुमे उन्छाओं, अनेक प्रकार का आध्यात्मिक, आधिदैविक, आधिवाउतिक दुखले ग्रस्त उन्छाओं, तेसेले भगवान लाईता जाननु यहारले पनी समाहित चित्त वैरा सुन्नु अला र इसको लावलीनु अला भगवान को अस्तित्त आमी अनुमान प्रमाण द्वारा अभा सिद्ध गरने चाहूं तरा अरको पठक, जैश्री रादे प्रमान प्रमान को अर्सी समाहित वाले भी अला र दोत croric